चलिए train ticket, 3rd AC cancel करके देखते हैं कि कितना पैसा करतेगा, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, IR CTC Rail Connected को open करना है, उसके बाद train में जाना है, उसके बाद my booking में जाना है, उसके बाद आपने ticket को select करना है, जो cancel करना है, तो हमें इस ticket को cancel करना है, इसके बाद यहाँ पर एक icon है, इ करना है, इसके बाद confirm कर देना है, और आपका ticket cancel हो गया, देखिए आपके पास message आया होगा, यह message में दिखा रहे कि आपका कितना पैसा वापस मिलेगा, तो देखिए, जब हम booking किया था ticket को, हमारा ticket charge कितना काटा है, cancel कराई, तो 201.87 पैसे काटा है, तो यह इतने काट कर मेरे को मिलेगा, 15,10 रुपे 38 पैसे वापस मिले काट में आएगा, और यह दो तिन दिन के बाद मिले काट में आ जाएगा,